Very good evening students. बहुत ही बड़ी न्यूज़ है पंजाब के स्टूडेंट्स के लिए। Punjab State Cooperative Bank Limited में काफ़ी ज़्यादा वैकेंसीज आई हैं। Senior manager, managers, information technology officers, clerk cum data entry operators, ये सारी स्टेनोटाइपिस्ट की ये सारी जॉब्स जो हैं अभी अभी जो है वो इनकी साइट पे जो है वो पीडीएफ जो है वो अपडेट हुआ है। तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ जो है ये खुशी जो है, खुशी वाली खबर जो है इसके रिलेटेड जो है सारी बातें जो है डिस्कस करूंगा। क्या क्वालिफिकेशन है, क्या एज लिमिट है, क्या एग्जामिनेशन पैटर्न है। चलिए फटाफट देखते हैं। आज आपकी इवनिंग जो है बढ़िया होने वाली है। तो ये आपने जो है इसकी जो लास्ट डेट है, सबसे पहले ट्वेंटियथ ऑफ मई जो है लास्ट डेट है। Punjab State Cooperative Bank dot in की साइट पे जाके, P S C B dot in की जाके साइट पे जाके आप यहाँ इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो देखते हैं मिनिमम क्वालिफिकेशन eligibility criteria क्या है। सबसे पहले स्टूडेंट्स सीनियर मैनेजर की पोस्ट है। सीनियर मैनेजर की जो पोस्ट है इसमें पोस्ट ग्रेजुएट मांगा है, एमबीए मांगा है, एमसीए मांगा है, लेकिन इसमें इसको मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर आप देखो तो इसमें एक्सपीरियंस भी मांगा है, पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा है, तो इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। जो हमारे लिए पोस्टें हैं वो हैं, सबसे पहले आ गई मैनेजर की सिक्सटी पोस्टें। मैनेजर की सिक्सटी पोस्ट में क्या क्वालिफिकेशन है? Post graduate with fifty percent marks, post graduation PG की हो आपने, नहीं की कोई बात नहीं, एमएफसी और एमबीए की है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, या आपने चार्टर्ड अकाउंटेंट किया है, या अगर आपने इनमें से कुछ भी नहीं किया है तो simple graduate with fifty percent, fifty five percent marks. Mean जो सिंपल ग्रेजुएट है, ये एक समझ लीजिए जो बैंकिंग में प्रोबेशनरी ऑफिसर की जो पोस्टें होती है, जो मैनेजर है उसके लेवल की पोस्ट है, ग्रेजुएट विद fifty five percent marks. और इसके साथ जो है candidate must have pass Punjabi language of matric standard. Means अगर आउट स्टेशन कैंडिडेट है, किसी दूसरी स्टेट के कैंडिडेट इसको अप्लाई कर रहे हैं, तो टेंथ में पंजाबी जो है होना जरूरी है। और ये जो सब कुछ जो क्वालिफिकेशन है, जो एग्जाम भरने की जो लास्ट डेट है उससे पहले आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। उसके बाद आ गया आपका information technology officer, IT officer की सेवन पोस्टें हैं। IT officer की जो सेवन पोस्ट है, मुझे याद है टू थाउजेंड फोर्टीन में जो IT officer की इस बैंक में पोस्ट निकली थी, फर्स्ट रैंक और सेकंड रैंक Bright अकेडमी के स्टूडेंट्स का आया था। हमारे जो है जो पैम्पलेट्स होते हैं उसमें भी हमने उनकी फोटो लगा रखी है। तो इसमें क्या मांगा है, fifty percent grade in M B A, sorry M C A and M S C information technology fifty percent हो, या एम सी ए और एम एस सी हो, या फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स हो आपके B E, B Tech, B S C engineering from a recognised university in computer science, information technology, electronics and communication engineering किया आपने फिफ्टी फाइव परसेंट के मार्क्स। और आपके साथ इसके साथ जो इंपॉर्टेंट है वो है टेंथ में पंजाबी भी, यहाँ भी टेंथ में पंजाबी है। लेकिन जो अब जो सभी स्टूडेंट्स जिनकी आंखें खुलने वाली हैं, clerk cum data entry operator की सेवन हंड्रेड थर्टी नाइन पोस्ट है my dear students. Graduate second division किसी भी स्ट्रीम में, आर्ट्स, कॉमर्स, बीएससी, एनीथिंग, इंजीनियरिंग वाले भी चल जाएंगे। या फिर आपने ग्रेजुएशन में सेकेंड डिवीजन नहीं है तो अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया सिंपल पास, चाहे 50% भी है चाहे 49% है, या उसके साथ पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ इन्होंने साथ में मांगा है diploma minimum 6 months in computer from an institute having ISO certification. ये बहुत बड़ी चेंज है, ध्यान से सुनो इस बात को। ग्रेजुएट सेकंड डिवीजन है या पोस्ट ग्रेजुएशन आप सिंपल पास हैं, लेकिन पंजाब के जितने भी एग्जाम होते हैं उसमें 120 आवर का जो कंप्यूटर सर्टिफिकेट है वो मांगा जाता है। लेकिन यहाँ पर इन्होंने स्पेशली जो है ये जो कंप्यूटर सर्टिफिकेट है मिनिमम 6 मंथ्स की रिक्वायरमेंट है इसकी फ्रॉम एन आईएसओ सर्टिफिकेशन। तो इससे रिलेटेड नेक्स्ट वीडियो में जो मैं कल बनाऊंगा उसमें डिस्कस करेंगे। और इसमें भी should have passed Punjabi language in matric standard, means Punjabi यहाँ भी जरूरी है। तो यहाँ तीन चीजें आ गई, graduate second division, minimum 6 months का कंप्यूटर डिप्लोमा या सर्टिफिकेट कुछ भी, और 10th में पंजाबी। उसके बाद स्टेनोटाइपिस्ट की 10 पोस्ट हैं जिसमें ग्रेजुएट सेकंड डिवीजन, और आपको पता ही है स्टेनो में जो स्पीड वगैरह रहती है शॉर्ट हैंड वगैरह की, ये आप सारा जो है यहाँ से देख सकते हैं। 10th में पंजाबी भी इसमें चाहिए। उसके बाद आ गया जो अलग-अलग पोस्टें हैं, वैकेंसीज हैं, ये सारी आप जो है पीडीएफ देख सकते हैं। ये हम, अ, इसको डिस्क्रिप्शन में भी डाल देंगे। टोटल 856 पोस्ट हैं। अब इसमें ये भी कहा है कि for the taking benefit of reservation candidate must have domicile of Punjab. Means अगर आप किसी दूसरी स्टेट से हैं, 10th में आपने पंजाबी पढ़ी है, आप एससी कैटेगरी के हैं, लेकिन अगर आपके डोमिसाइल नहीं है तो आपको जनरल में अप्लाई करना पड़ेगा। नेक्स्ट अब आ गया आपका, ये पहले भी मैंने आपको बता दिया, candidate must have education qualification and required experience. अगर किसी पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस है, जैसे सीनियर मैनेजर के लिए एक्सपीरियंस था, on the last date of submission of application, जो भी लास्ट डेट है जो आपको मैंने बताई है उसमें आपका एक्सपीरियंस जो है वो जो, जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो कंप्लीट होनी चाहिए। और जब रिटन टेस्ट होगा उसमें मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स 40% है, एससी के लिए 35% है। अब आगे नेक्स्ट बात, फी कितनी रहेगी इसकी, ध्यान से सुनो, 1400 है सभी कैटेगरीज के लिए और एससी के लिए जो है वो 700 है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। Candidate willing to apply for more than one post shall be required to submit separate application for each post along with requisite fee for each post. Means आपको फी भी अलग भरनी पड़ेगी और जो फॉर्म है, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करनी है वो भी आपको अलग-अलग फिल करना पड़ेगा। हाँ, पेपर अलग-अलग डेट्स पे होगा तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। मिनिमम एज जो है 18 है और मैक्सिमम एज जो है 37 है। एससी, एससी कैटेगरी के लिए जो है 42 है। बाकी कैटेगरीज जो है एक्स सर्विसमैन वगैरह वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद आ गया, अब इंपॉर्टेंट चीज आ गई, इसमें कोई इंटरव्यू नहीं है, कोई टाइपिंग नहीं है। जो टाइपिंग होती है वो होगी सिर्फ आपके जो दूसरी पोस्ट है, ये वाली पोस्ट है, इसके लिए आपका स्टेनोटाइपिस्ट के लिए, बाकी क्लर्क के लिए सिर्फ रिटन टेस्ट होगा। उसके बाद हम देखते हैं सिलेबस क्या होगा रिटन टेस्ट का, चलिए देखते हैं। Selection will be based solely on the merit of written test, there shall be no interview. कोई डरने की जरूरत नहीं है, कोई इंटरव्यू नहीं है, कोई आपकी टाइपिंग नहीं है। चलिए अब आगे देखते हैं।
ये आपकी सैलरी वगैरह दे रखी है। मिनिमम सैलरी जो है सीनियर मैनेजर की पैंतीस हज़ार चार सौ, मैनेजर की उनतीस हज़ार दो सौ, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ऑफिसर की twenty five hundred five hundred, twenty five thousand five hundred, stenotypist की ट्वेंटी वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड और approximately twenty thousand for clerk cum data entry operator. बाकी बहुत सारे और भी बेनिफिट्स होते हैं। अब देखिए question paper will comprise of multiple choice question with one correct answer. अभी ऑनलाइन होगा ऑफलाइन होगा ये नहीं बताया, लेकिन आजकल जो एग्जाम है ऑनलाइन ही हो रहे हैं, ऑफलाइन भी हो सकता है। Duration of the paper will be 120 minutes और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगी जो वन फोर्थ जनरली सारे एग्जाम्स में रहती है। तो जो है 120 मीन्स मिनट मीन्स दो घंटे का पेपर होगा, नेगेटिव मार्किंग होगी, ऑब्जेक्टिव पेपर होगा। इसका सारा सिलेबस जो है इन्होंने यहाँ पे दे रखा है। सीनियर मैनेजर का सिलेबस दे रखा है, मैं इसको डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। आपका इन्होंने डिटेल में भी दे रखा है, लेकिन ये इंडिकेटिव होता है, यहाँ जो सारी डिटेल में दे रखी है इसका कोई फायदा नहीं है। इसका मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा कैसे तैयारी करनी है, क्या सिलेबस है। Syllabus for the written examination of manager, computer application 10, computer 10, reasoning 15, quantitative aptitude 15, general awareness and banking 35, सबसे ज़्यादा वेटेज जीके और बैंकिंग की, पंजाबी 10, इंग्लिश 15, टोटल 100 मार्क्स। ऐसे ही मैनेजर का जो है इन्होंने डिटेल में सिलेबस दे रखा है, इसका कोई फ़ायदा नहीं अभी। अभी हम फिलहाल जो है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें देखते हैं। आईटी ऑफिसर में जो 45 मार्क्स का information technology and computer application mean subject से रिलेटेड आएगा। बाकी reasoning, quant, GK and banking, Punjabi और ये सारा कुछ दे रखा है इन्होंने, आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद जो अब जो बच्चे मैक्सिमम जो है जिन्होंने आपका क्लर्क के लिए और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए अप्लाई करना है, उसमें आप सिलेबस देखो। ऑब्जेक्टिव पेपर होगा, कंप्यूटर आएगा 15 मार्क्स का, रीजनिंग आएगी 15 मार्क्स की, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आएगा 15 मार्क्स का, जनरल अवेयरनेस एंड बैंकिंग आएगी 25 मार्क्स की, इसकी वेटेज सबसे ज़्यादा है, पंजाबी 15 मार्क्स की, इंग्लिश 15 मार्क्स की और टोटल 100। और दो दिन बाद ही आपको ब्राइट अकेडमी की जो एंड्रॉयड की और आईओएस की जो एप्लीकेशन है उसके ऊपर जो है इसका जो वीडियो कोर्स का जो है वीडियो कोर्स हम क्रिएट कर देंगे। आप वीडियो कोर्स भी वहां से ब्राइट अकेडमी के एप्लीकेशन के ऊपर जो है वो बाय कर सकते हैं। और यहाँ पर भी हालांकि सिलेबस डिटेल में दे रखा है, लेकिन सिलेबस हमेशा इंडिकेटिव रहता है। रीजनिंग में लिखा हुआ है वर्बल है, नॉन वर्बल है, क्वांट में सारे चैप्टर्स दे रखे हैं थोड़े थोड़े, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि जो यहाँ पे लिखे हैं उन्हीं में से पेपर आएगा, किसी में से पेपर आ सकता है। पूरा मैथ्स आपको प्रिपेयर करके जाना है। Current affair, national international, budget हो गया आपका, फाइव ईयर प्लान्स हो गए, हुज हो गए, sports, economy, geography, science, invention, discoveries, almost देखो जीके सारा ही होता है। करंट अफेयर्स और बैंकिंग ज़्यादा आती है, history and culture of Punjab भी लिखा है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन लिखी है, तो ये मिक्स सा पेपर रहता है। पंजाबी भी आएगी इसमें, इंग्लिश भी आएगी। और यहाँ पर क्लियर कट लिखा है the above syllabus is indicative, और ये कोई फिक्स नहीं है कि यहाँ से जो जो यहाँ पर लिखा हो उन्हीं चैप्टर्स में से क्वेश्चंस आते हैं। जैसे बैंकिंग के पेपर होते हैं सारे आपको सारी तैयारी करके जाना है। तो आई होप जो है ये अच्छी न्यूज़ जो है मैंने जो आपके साथ शेयर की है, आप खुश हुए होंगे। अब कल हम एक वीडियो बनाएंगे डिटेल सिलेबस को लेके, या कोई भी आपके अभी डाउट्स हैं आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, कोई भी डाउट्स हैं आप अपने हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So all the best, thank you very much, God bless you all and good night students.